नमस्कार, prime tv पर श्वेता के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम Shakhsiyat, जिसमें हम आपको रूबरू कराते हैं एक ऐसी Shakhsiyat से जिन्होंने अपने काम से अपने क्षेत्र में अपना परचम लहराया है। ऐसे ही आज एक Shakhsiyat हमारे साथ मौजूद हैं जो है बीजेपी की एग्जीक्यूटिव मेंबर और social activist Shabnam Pandey ji. आज हम उनसे जानेंगे कि उन्होंने किस तरीके से अपने काम से, अपनी बातों से और अपने काम के जरिए किस तरीके से अपना परचम लहराया है। तो सीधे बात करते हैं शबनम पांडे जी से। Ma'am, welcome to our show. Ma'am.
Thank you so much.
Ma'am, आज हम आपके आ, काम पे हम लोग बात करने वाले हैं। काफ़ी टाइम से आप बहुत social activist रही हैं और आपने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं जिससे लोगों को काफ़ी हेल्प मिली है। तो हम आज सबसे पहले आपके आ, परिवार के बारे में हम जानना चाहेंगे कि आपके परिवार मेंबर, आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो क्या क्या हैं, कौन-कौन लोग आपके परिवार में हैं।
श्वेता जी, मैं बहुत ही ऑनर फील कर रही हूँ आपके चैनल पे Shakhsiyat प्रोग्राम में आने के लिए। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं एक मध्यम वर्गीय परिवार से हूँ। मेरे दादा दादी फ्रीडम फाइटर रहे थे और बाद में वो चुनाव में गए और एमएलए एमएलसी अपने लाइफ टाइम में जब तक वो जीवित रहे दोनों लोग एमएलए और एमएलसी बने रहे। मेरे फादर पब्लिक सेक्टर में काम करते थे और एक बहुत ही ईमानदार अधिकारी थे। तो हमने सही पूछिए तो लोअर मिडिल क्लास की ज़िंदगी जी है। मैं राशन की लाइन में भी लगी हुई हूँ, तमाम घर के दिनचर्या में अपने पेरेंट्स का भी की भी मदद करती थी और हमारे घर पढ़ाई को बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता था। और क्योंकि दादा दादी भी उस वक्त के राजनीतिज्ञ राजनीतिज्ञ कम होते थे और social activist ज़्यादा होते थे। दादी ने महिलाओं के लिए, बच्चियों के लिए अपने गांव से ही शुरू किया था अपना social activist जैसा काम, और वो मेरे घर में एक तरीके से समझिए कि खून की तरह दौड़ता है। मेरे पिताजी भी लोगों की मदद करने में लगे रहते थे। चौरासी के दंगे में हम दिल्ली में रहा करते थे। उस समय, उस दंगे के समय भी किस तरीके से सिखों को बचाने का काम मेरे पिताजी ने किया। तमाम ऐसी घटनाएं मेरे आंखों के सामने से गुजरी है बचपन से लेके जब तक मेरी शादी हुई तब तक मैंने देखा कि तमाम सोशल जितने भी काम हुआ करते थे, किसी की मदद करनी है तो पहली पहल मोहल्ले में मेरे घर से हुआ करता था। तो ये मेरे खून में है और मैंने इसको बरकरार रखा। मेरी शिक्षा, क्योंकि पापा पब्लिक सेक्टर में थे, हर तीन साल पे ट्रांसफ़र होता था, तो भारत के विभिन्न प्रदेशों में मेरी शिक्षा हुई है। बचपन राजस्थान में बीता है, कुछ बंगाल में बीता है।
कुछ बिहार में बीता है और कुछ दिल्ली में। तो और कॉलेज मेरा दिल्ली में ही मैंने कॉलेज किया, डिग्री की और डिग्री करने के बाद फिर मैंने बिज़नेस मैनेजमेंट करा और फिर मेरी शादी हो गई। मैंने नौकरी भी की और नौकरी करने के बाद फिर मुझे ऐसा लगा कि नहीं, मुझे समाज के लिए कुछ करना होगा, क्योंकि मैं नौकरी करती थी तो मुझे सैलरी से ज़्यादा रहता था मैं अपनी नौकरी में कितना इंस्टीट्यूशन को अपनी तरफ से दे दूं। हर बार सैलरी के लिए जब शुरू में मैं टेम्प्रेरी थी, हर बार ऑफिस से आता था आपने अपनी सैलरी नहीं उठाई। तो मुझे हमेशा ये रहा कि मुझे पैसे कमाने से ज़्यादा रहा मैं समाज को क्या दे दूं। और उसके बाद मैंने नौकरी छोड़ी और नौकरी छोड़ने के बाद मैं महिला आंदोलन में जुड़ गई और महिला आंदोलन में जुड़ने के बाद आज की सांसद माननीय रीता बहुगुणा जोशी जी ने मेरे बारे में सुना, उन्होंने मुझे बुलाया और कहा कि तुम मेरे साथ काम करो।
अच्छा शबनम जी, आपने अभी उसकी बात करी, नौकरी की बात करी, जो आपकी पहली नौकरी थी वो कौन सा, मतलब किस प्रोफाइल पे आपने काम किया था?
देखिए, मैंने अपनी पहली नौकरी टीचिंग की की थी। लखनऊ की एक बहुत ही जाना माना स्कूल है, उसमें मैंने नौकरी किया और वो भी जब मेरे बच्चे टॉप करते थे क्लास में तो प्रिंसिपल ने मुझे बुला के मुझसे पूछा कि आप नौकरी करेंगी, आपकी क्वालिफिकेशन ये तो क्योंकि मैंने आपको बताया मैं मिडिल क्लास में थी और मेरे परिवार में कोई भी महिला नौकरी नहीं करती थी, पढ़ी लिखी महिलाएं थी लेकिन सब घर में थी। तो मेरे फादर इन लॉ थोड़ा ऑब्जेक्शन करते थे इस बात पे, पर आ, मैंने भी कभी बहुत ज़्यादा ये नहीं दिखाया कि नहीं मुझे नौकरी ही करना है, क्योंकि मैं समाज सेवा का काम करती रहती थी। पर जब मुझे ऑफ़र मिला और घर वालों को बहुत लगा कि देखो घर बैठे इन्हें बुला के ऑफ़र मिला है, तो उन लोगों ने भी परमिशन दे दी और मुझे भी लगा कि बच्चों को पढ़ाना भी एक सामाजिक कार्य है, जो मेरा सामाजिक कार्य से जुड़ा कार्य दिखा मैंने उसको कर लिया। और फिर मेरा टेस्ट वगैरह हुआ, रिटन टेस्ट, इंटरव्यू सब क्वालिफाई कर ली और वो कर लिया। और उसके बाद जब मैं सामाजिक कार्य करने लगी तो मुझे समझ में आया कि मेरे को लीगल नॉलेज भी बहुत होनी चाहिए, क्योंकि जब कोई महिला आती थी कुछ ना कुछ ऐसी लीगल कॉम्प्लेक्सिटी होती थी कि इसको कैसे करना है, इसको कैसे, उन्हें क्या सुझाव दूंगी, कैसे सुझाव दूंगी। तो मुझे ये महसूस होने लगा कि मैं अगर किसी को मदद करनी है तो लीगल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। फिर मैंने लॉ करा और ये मैंने शादी के बाद और काफ़ी लेट में करा, क्योंकि मुझे जब कभी भी ग्राउंड पे कोई कमी आती थी तो मैं कभी भी हताश नहीं होती थी, मैं सोचती थी मैं सब कुछ कर सकती हूँ। फिर मैंने लॉ करा, इंडियन बार काउंसिल के एग्ज़ाम्स भी पास किया मैंने, सब कुछ करके फिर मैंने कुछ दिन प्रैक्टिस भी किया लखनऊ हाई कोर्ट में।
और लेकिन फिर राजनीति, प्रैक्टिस, घर का काम, समाज सेवा, ये सारी चीज़ों में मेरे पास समय की कमी होने लग गई। फिर मैंने प्रैक्टिस छोड़ा, क्योंकि मैंने आपसे बताया कि मेरे जीवन में आ, मुझे हमेशा लगा कि मुझे पैसा कमाने से ज़्यादा समाज को कुछ देना है, तो मैंने प्रैक्टिस छोड़ा और मैं फिर सामाजिक कार्य और राजनीति में लग गई। राजनीति ने मुझे एक अच्छा प्लेटफॉर्म दिया, मैं नेशनल पार्टी में हमेशा रही और राजनीति की वजह से मैं बहुत लोगों को बहुत कुछ मदद कर पाई, जो कि शायद मैं केवल समाज सेविका होके नहीं कर पा रही थी। और लॉ ने मुझे बहुत बड़ा हथियार दिया कि मैं लोगों को जागरूक कर पाई, लोगों को हिम्मत दिला पाई। और क्योंकि मैं एक सामान्य से बैकग्राउंड से आई थी, तो बार बार महिलाओं को यही समझाती रही और बच्चियों को कि देखो, मैं तो एकदम घर बैठी महिला थी। और एक वाकया बताऊंगी तो आपको आश्चर्य भी होगा। मेरे पति इंजीनियर रहे हैं, अच्छी नौकरी में रहे, सब कुछ, लेकिन उसके बावजूद जब मैं कोई नौकरी नहीं किया करती थी तो मुझे लगता था कि नहीं, मुझे कुछ करना है बाहर निकल के। मैं बच्चों को स्कूल छोड़ के लौट रही थी तो एक छोटा सा स्कूल दिखा, मैं गई, मैंने अपने क्वालिफिकेशंस बताए, पर वो स्कूल छोटा था और उनको टीचर की ज़रूरत थी। वो मुझे तीन सौ रुपये पे कर रहे थे और मैं तैयार थी। मतलब इससे आप समझिए कि मेरे मेरे मन में जो समाज को देने की बात थी, उस लेने की बात बहुत कम होती थी। जब मैं घर आई और मैंने अपने हस्बैंड से कहा तो मुझसे कहते हैं आप तीन सौ के लिए नौकरी करेंगी? मैंने कहा तो नौकरी नौकरी है। <laughs> तो ये मेरा जज्बा रहा काम करने का। और अक्सर मैंने जिसके भी साथ काम किया, चाहे राजनीति में किया हो, स्कूल में किया हो या मैंने कोर्ट में किया हो, हर किसी को ने मुझे एक कमेंट ज़रूर दिया कि काम देकर भूल जाओ, शबनम भूलती नहीं है, काम पूरा करती है। और चाहे किसी की मदद भी किया है तो उसे बार बार फ़ोन कर, तब तक फ़ोन करती हूँ जब तक उसका काम नहीं हो जाता है। तो उन्हें भी आश्चर्य होता है कि आखिर ये क्यों बार बार मदद देने वाला कभी फ़ोन नहीं करता, ये क्यों करती हैं। पर मुझे आज जो सेटिस्फेक्शन होता है, आज मैं जहाँ भी पहुँची हूँ अपने बलबूते, अपने कार्य के इसे और कभी भी स्वार्थित नहीं देखने की वजह से हुआ। और ये इंस्पिरेशन मेरे पेरेंट्स से मुझे मिला और आज मेरे पति और बच्चे भी मेरा सहयोग करते हैं, तो मैं सोचती हूँ कि ये मेरे लिए एक वरदान की तरह है।
नहीं शबनम जी, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप इस तरीके से शुरू से, क्योंकि आपके फादर फ्रीडम फाइटर रहे हैं तो उनसे आपको काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसे सीखने के लिए मिली हैं और उनसे काफ़ी इंस्पायर रहे हैं। बाकी ये था कि आप जो भी पेरेंट्स की तरफ से था, बाकी उनकी तरफ से आपका कितना सपोर्ट रहा? क्योंकि देखिए वो खुद कर रहे हैं, लेकिन जब बच्चा ऐसा कुछ करना चाहता है कि जब बच्चा आगे बढ़ना चाह रहा है तो वो ये कहते हैं कि इस टाइम आपकी पढ़ाई की टाइम है और ग्रोइंग टाइम है, तो आप इस टाइम पे अगर ये वाली चीज़ें कर रही हैं तो उस टाइम पे उन लोग का क्या रिएक्शन था, पेरेंट्स का, आपके माता पिता का क्या रिएक्शन था, आपके जो भाई बहन थे उनका क्या रिएक्शन था, वो लोग कैसे रिएक्ट किए थे आपके इस फैसले पे?
देखिए, जब हम लोग पढ़ते थे तो ये मैंने कहा कि हमारे घर पढ़ाई को एक विशेष दर्जा दिया गया था। हम मैं पांच भाई बहन थी, चार बहनें और एक भाई। मेरे पिताजी हमेशा चाहते थे कि हम लोग पढ़ लिख के अच्छी पढ़ाई कर सकें और अच्छे प्रोफेशन में जा सकें। उनका हमेशा ये प्रयास रहता था। उनकी सैलरी का ज़्यादा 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 मात्रा हम लोगों की पढ़ाई, हमारे परवरिश में लगता था और वो हर वक्त इस बात को कहते थे कि पहली प्रायोरिटी पढ़ाई होनी चाहिए, दूसरी प्रायोरिटी कोई और। क्योंकि जब आप एक प्रोफेशन में आ जाओगे, आप अपनी आम ज़िंदगी में जब आ जाओगे विद्यार्थी जीवन से निकल के, तो आपके पास बहुत से मौके मिलेंगे इस काम को करने के लिए। तो उस वक्त मदद किया करती थी, पर कभी भी पढ़ाई को ताक पे रख के नहीं करती थी, क्योंकि ये पापा का आदेश था और हम लोग एक बड़े ओबीडिएंट बच्चे में से हुआ करते थे कि उन्होंने जो कहा वो करना है। लेकिन क्योंकि पापा भी लोगों की मदद करते थे, जब भी मदद के लिए कोई आता था, तो इसलिए बहुत ज़्यादा उन उन्होंने हमें उससे दूर दूरी बनाए रखने की बात नहीं कही। लेकिन हाँ, वो हमेशा कहते थे पढ़ाई करनी है, उसके बाद ही कुछ करना। और ये आज मैं भी महसूस करती हूँ कि जब आप एजुकेशन अपना कर लें, फाइनेंशियली आप साउंड हो जाएं कुछ कमा के, तब आप अगर ग्राउंड पे जाके कुछ काम करते हो तो कहीं ना कहीं करप्शन को आप बढ़ावा नहीं देते हो। अगर आपके पास कुछ नहीं होता और आप जब कुछ देने के लिए निकलते हो तो आप भी अपने आय का स्रोत उससे ढूंढने लगते हो। तो मुझे लगता है ये बहुत ज़रूरी है हर युवाओं के लिए कि शैक्षिक तौर पे, आर्थिक तौर पे मजबूत होने के बाद आप समाज के लिए ज़रूर कुछ करें।
अच्छा शबनम जी, आप अभी जैसे बड़ा आपने बड़ा स्मूथली सारा चीज़ ब्रीफ किया कि आप इस तरीके से आपने एजुकेशन की और एजुकेशन के बाद टीचिंग आपका थोड़ा सा रहा, देन फिर ये है कि नहीं मुझे समाज के लिए कुछ करना है, देन फिर समाज के लिए कुछ करने की वजह से आप पॉलिटिक्स, लेकिन यह है कि कोई क्रूशियल टाइम भी आया होगा, क्योंकि जैसे आपने बताया कि आप एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हैं एंड आपके पांच भाई बहन आप लोग थे, तो कोई क्रूशियल टाइम भी समथिंग रहा होगा कि किस तरीके से मैनेज करते, तो घर में भी ऐसा कोई आ, कोई फेस आपने देखा होगा, क्योंकि अचानक से ऐसे इंस्पायर होना, कोई वाक्या, कोई ऐसा वाक्या हमेशा रहा होगा कि जिसने आपको इंस्पायर किया होगा कि हाँ आ, नहीं अब मैं पक्का, मतलब मुझे इसमें जाना ही है।
देखिए, अ, अगर सही तरीके से कहूँ तो बचपन से जब बड़ी हुई तो बहुत कुछ बनने का मन करता था और ये मुझे लगता है हर किसी के लाइफ में होता है। किसी वक्त डॉक्टर से इंस्पायर होते हैं तो सोचते हैं डॉक्टर बनेंगे, टीचर से हुए तो टीचर बनेंगे, नर्स से हुए तो नर्स बनेंगे। तो इस तरीके की बहुत से वाकया होते रहे। समाज सेवा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता नहीं था कि ये कोई काम है, ये मुझे लगता था ये एक नेचुरल सा आपका आउटपुट है समाज के प्रति, क्योंकि मैंने लगातार घर में ये देखा। मेरे दादा दादी एमएलए थे, एमएलसी थे, मैं बहुत छोटी थी तो मुझे ये समझ में नहीं आता था कि हाँ वो एक वीआईपी हैं, क्योंकि हमारे घर में एक सामान्य सा जीवन बीतता था, लोगों का आना जाना होता था और दादा दादी भी बहुत नेचुरल वे में लोगों की मदद करते दिखते थे। एक मन में लोगों के प्रति दया भाव और सेवा भाव जो दिखता था तो वो कुछ अलग नहीं लगा। तो मैंने ये एक संभाव से किया, मुझे समझ में नहीं आया कि मैं समाज के लिए कुछ अलग कर रही हूँ, लेकिन इसको बहुत सीरियसली मैंने अपनी शादी के बाद लिया। शादी के बाद जब मैं टीचिंग जॉब कर रही थी, उसके बाद कई बार ऐसा वाक्य आता था, कुछ पेरेंट्स मिलते थे, उनकी परेशानियां होती थी, स्लम एरिया में जाती थी तो स्लम एरिया में कभी-कभी कुछ ऐसी उनकी फैमिली पर, फैमिली की परेशानियां होती थी, जिससे मुझे ये महसूस हुआ कि देखिए समाज में बहुत से वर्ग ऐसे हैं, शिक्षित होते हुए भी वो बहुत सी लीगलिटी, बहुत से अपने ड्यूटीज़ और बहुत से अपने राइट्स को नहीं जानते हैं, और शायद यही वजह है, और विशेषकर महिलाएं और बच्चियों को, विशेषकर महिलाएं और बच्चों बच्चों में ये कमी होती है, क्योंकि हम जब हमारी परवरिश ऐसी होती है कि हम घर के माहौल को जानते हैं और फिर शादी करके ससुराल के माहौल को जानते हैं, और हम पढ़ते भी हैं तो हमारी अब तो बच्चों में बहुत अंतर आया है क्योंकि पेरेंटिंग भी बदली है। नहीं तो होता था आप अच्छे से अच्छी डिग्री ले लीजिए, उसके बाद आपका फ्यूचर शादी के बाद केवल घर और घर का घरौंदा होता था। लेकिन आज बच्चियां पढ़ती हैं तो अपने प्रोफेशन को पहले देखती हैं और ये पेरेंटिंग का ही कमाल है। तो उस वक्त मुझे ऐसा महसूस होता था, आज भी वर्किंग क्लास की बहुत सी लड़कियां हैं, बच्चियां हैं या मेरे उम्र की औरतें हैं जिनको अपनी लीगल राइट्स नहीं मालूम होता, घर में डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, हम कहाँ जाएं, किससे मदद लें। बहुत से ऐसे पुरुष भी हैं जो अपनी माँ और बहनों को मदद करना चाहते हैं, उन्हें नहीं मालूम होता हम किस तरीके से मदद करें। तो मैं मैंने अपने नॉलेज को, अपने एक्सपीरियंस को समाज को देना चाहा, क्योंकि पैसे से आर्थिक मदद भी मैं करती हूँ लोगों से। आर्थिक, अगर किसी बहुत गरीब परिवार के बच्चों को पढ़ाना है तो पैसे इकट्ठा करती हूँ लोगों से लेके और फिर उन्हें पढ़ाती हूँ, या बहुत से ऐसी मदद करती हूँ। पर मेन मेरा जो है वो शैक्षिक तौर पे अपनी शिक्षा और अपने एक्सपीरियंस को लोगों को ही करना। पर हर्डल मुझे ये काम करने में ससुराल में ज़रूर आया, क्योंकि मायके में तो ये रहा ही कि, लेकिन ससुराल में जब मैं राजनीति में आए तो मेरे ससुर ने मुझसे कहा कि राजनीति अच्छी नहीं है आज के युग में और इसमें महिलाओं को होना मुझे लगता है कि तुम्हारी दादी का समय अलग था और ये समय अलग है। तो फिर मैंने उन्हें कहा कि देखिए, जब आप सोचते हैं कि राजनीति में नहीं आना चाहिए महिलाओं को, तो उस वक्त ज़रूर जाना चाहिए महिलाओं को। मैंने उन्हें समझाया, मैंने कहा अगर आपको मुझ पे विश्वास है तो मेरे विश्वास को, क्योंकि मैंने घर में भी एक अपनी विश्वास जमा रखी थी ससुराल में, लोग मुझे मानते थे, समझते थे और ये जानते थे कि मुझमें जो डेडिकेशन है काम के प्रति, चाहे वो घर का काम हो बाहर का, बहुत अच्छे से मैं कर सकती हूँ। तो मैंने कहा अगर मुझ पर विश्वास है तो मुझे लगता है बाबूजी कि मुझे राजनीति में ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि आज ऐसे महिलाओं की ज़रूरत है राजनीति में जो समाज को समझे और समाज की समस्याओं को राजनीति के प्लेटफॉर्म पे लाकर उस समस्याओं को हल करे। और उस दिन था, उस उस बीच में घर के कुछ और लोगों ने थोड़ा बहुत उन्हें उस्काया कि नहीं इनको नहीं आना चाहिए, लेकिन मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे मेरे साथ खड़े रहे और बाद में मेरे ससुर जी का भी मुझ पर पूरा विश्वास हुआ और वो गर्व करने लगे कि मेरी बहू, क्योंकि जब केसेस सॉल्व होते थे, घर में चर्चा चलती थी या मुझे अन्य पद मिलते रहते थे, मैं इंडियन गवर्नमेंट के एडवाइस रेलवे के एडवाइजरी कमेटी की भी मेंबर रही, मैं मीडिया स्पोक पर्सन रही, मैं पब्लिक ग्रीवेंसेस सेल की स्टेट की कन्वीनर रही, बहुत तमाम पद मैंने राजनीति में रहते हुए लिया। मुझे काफ़ी अवार्ड्स मिले, नेशनल विमेन कमीशन की प्रेसिडेंट ने अवार्ड दिया, तमाम कुछ मीडिया इंस्टीट्यूशन ने भी मुझे अवार्ड दिया था सोशल वर्क के लिए। जब मुझे ये सारी चीज़ें मिलने लगी, मेरे लिए इसकी बहुत ज़्यादा मतलब नहीं था, क्योंकि मैं शुरू से निस्वार्थ भाव से समाज को कुछ देना चाहती थी, पर मेरे परिवार के लिए इसकी अहमियत थी, क्योंकि मेरे वजूद पे विश्वास करने के लिए इसका बहुत ज़रूरत थी। और जब परिवार वालों को लगने लगा कि नहीं, मैं एक सार्थक कदम मैंने उठाया राजनीति में और सोशल वर्क में आके, या मैंने लॉ करके एक बहुत अच्छा कदम उठाया, मुझे बीच में कंप्यूटर्स की ज़रूरत पड़ी जानने की, तो मैंने एनआईटी से कंप्यूटर करा। तो मैंने ज़िंदगी भर पढ़ाई की, समाज सेवा किया और मैं जहाँ भी हूँ मैं बहुत संतुष्ट हूँ और मुझे पता है कि मेरा रास्ता बहुत आगे तक जाएगा, ये भी मैं विश्वास।
शबनम जी, आप हमें काफ़ी देर से, मतलब आपने अपने पॉलिटिकल के बारे में काफ़ी कुछ अच्छा बताया है, काफ़ी आप इंस्पायर रही हैं और आपने बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी इस तरीके से की हैं। मैं आपसे वो पहला दिन जानना चाहती हूँ जिस दिन आपने पॉलिटिक्स में कदम रखा था। क्या आप शुरू से रीता जी के साथ रह-, रही हैं या आपने किसी और किसी और पॉलिटिशियंस के साथ भी काम किया है? और मतलब आपका वो पहला दिन क्या था, आपने कैसे एंट्री की थी ये पॉलिटिकल फील्ड में?
तो एक बात बताना चाहती हूँ कि मेरा पॉलिटिक्स में कभी इंटरेस्ट नहीं था। <laughs> मैं कभी पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहती थी। बचपन में मैं बहुत शर्मीली स्वभाव की थी। घर में मेहमान आते थे तो पर्दे के पीछे से ही झांकती थी, सामने आके बोलने की हिम्मत नहीं होती थी मुझे। और मैंने कभी नहीं सोचा था, मुझसे जो छोटी बहन है उसको बहुत मन करता था पॉलिटिक्स में आने का, और मैं कभी नहीं सोचती थी। मैं साइंस बैकग्राउंड से थी, मैं बहुत ज़्यादा होता था तो डॉक्टर बनने का सोचती थी। मैंने प्रयास भी किया था पर नहीं हो पाया। और मुझे कभी भी मन नहीं था कि, लेकिन डेस्टिनी आपको कहाँ ले जाती है ये मुझे, और मैं लॉ नहीं करना चाहती थी। जिस वक्त मैंने दिल्ली से ग्रेजुएशन किया था उस दौरान में लॉ का बहुत ज़्यादा ये नहीं था, लोग लॉ में बहुत कम जाया करते थे और आज के टाइम में लॉ में लोग बहुत जा रहे हैं। तो मैं हमेशा सोचती थी जिसका कहीं एडमिशन नहीं होता, जबकि ये मेरी सोच गलत थी, वो लॉ में जाता है, मैं ऐसा सोचती थी अपने स्टूडेंट टाइम में, लेकिन ऐसा नहीं था। वो फिर डेस्टिनी ने मुझसे लॉ भी कराया और मैं जब राजनीति में पहली बार जाने का हुआ, क्योंकि रीता दीदी मेरे घर के पास रहती थी और उन्होंने मेरे बारे में सुना, मैं जब मिलने गई तो मुझे कहा मेरे साथ काम करो, तो मुझे बहुत अच्छा लगा सुन के। लेकिन जब मैं काम करने गई तो जब मैं पार्टी ऑफिस गई तो मुझे ऐसा लगा एक हफ्ते के अंदर कि पॉलिटिक्स तो बहुत स्लो प्रोसेस है। मुझे लगता था दिन भर में ज़्यादा कुछ करने को नहीं है, क्योंकि मैं दिन भर बहुत व्यस्त रहने वाली में से थी, तो मुझे लगा कि पॉलिटिक्स तो बहुत स्लो प्रोसेस है। लेकिन जब वहाँ गई तो मेरे साथ जो भी महिलाएं होती थी जो, तो उनको सब लोग नमस्कार करते थे, उनसे बात करते थे, उनका नाम लेते थे और मुझे वहाँ कोई नहीं पहचानता था। और जो वो चर्चा भी करते थे तो वो मुझे लगता था मुझे इन चर्चाओं के बारे में तो कुछ मालूम भी नहीं है। पहला दिन आके मैंने अपने पति से यही कहा कि मुझे तो कोई पहचानता ही नहीं है और ना मैं किसी को पहचानती हूँ और ना मुझे पॉलिटिक्स की कुछ पता चलता है कि ये करते क्या हैं। तो मेरे हस्बैंड ने कहा धीरे धीरे सब आ जाएगा, इतना कुछ किया ये भी आ जाएगा। पर मुझे भरोसा नहीं होता था। और फिर एक हमारी राजनीति में ये भी हो गया है फैशन सा कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा दिखाते हैं, तो मुझे ये भी थोड़ा खलता था कि वहाँ तो बड़े पैसे वाले लोग हैं, किसी के पास ये गाड़ी, किसी के पास ये, और लोग ऐसे पैसे निकालते हैं। मुझे तो देख के लगा, मैंने हस्बैंड से आके कहा ये जगह मेरे लिए नहीं है। और जब मैं शाम में मेरे घर में मैं आरती करती हूँ, तो मैं जब आरती पे बैठी तो मैंने भगवान से कहा कि भगवान जी ये जगह मेरे लिए नहीं है, आपने मुझे कहाँ फंसा दिया। और वो दिन पहला था कि जब मैं आरती करके आई, नीचे बैठी, तो मुझे रीता दीदी का फ़ोन आया कि तुम तुरंत आ जाओ। अब तक तो मैं ही गई थी उनके उधर, लेकिन अब उन्होंने फ़ोन किया तुम तुरंत आ जाओ। और उन्होंने कुछ एक काम मुझे बड़ा सा उन्होंने ये किया और मुझसे कहा कि मैं तुम्हें मीडिया या लीगल सेल का हेड बनाना चाहती हूँ। तो मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, फिर मुझे समझ में नहीं आया। उन्होंने कहा तुम डिसाइड करो तुम किस में जाना चाहती हो, लीगल हेड बनना चाहती हो या, क्योंकि मैं एक Lawyer भी थी और मीडिया में मैंने दूरदर्शन में एक दो प्रोग्राम्स की एंकरिंग भी की हुई थी, तो वो जानती थी कि मीडिया से भी मेरा अच्छा ये है। तो उन्होंने मुझसे कहा दोनों में से किसी एक का बताओ किस में होना। मैं घर आई, घर में सबने कहा जिसमें जाना चाहो, और मुझे ये हमेशा ये कॉन्फिडेंस रहा है कि मैंने जब भी कोई काम पहली बार भी किया है तो मैं बेहिचक जाती थी, क्योंकि मुझे ये लगता था अगर फेलियर हुआ तो ज़्यादा से ज़्यादा निकाल दी जाऊंगी और अगर सक्सेसफुल हुआ तो और उसको बेटर करूंगी। तो अब लेकिन दो ऑप्शन होने के बाद मुझे थोड़ी जद्दोजहद हुई कि मैं क्या कर सकती हूँ बेहतर। और बिलीव नहीं होगा, एक मेरा स्टूडेंट था जो कि यूथ कांग्रेस में था, उसको मैंने फ़ोन किया। मैंने कहा कि वो था तो मेरा स्टूडेंट, पर उसकी टीचर उससे पूछ रही है कि दोनों में से मैं किस में जाऊँ, वो क्योंकि पॉलिटिक्स में था। तो उसने कहा मैम आप मीडिया में जाइए। तो मैंने उस दिन से मीडिया पकड़ लिया और मैं स्पोक पर्सन बन गई। मैंने पूरे उत्तर प्रदेश में एक मीडिया का पूरा संगठन तैयार किया और बहुत बेहतर तरीके से किया, सबने उसकी तारीफ़ की। और ऐसे करते करते मैं पूरे उत्तर प्रदेश के सभी ज़िलों में मेरे लिंक हो गए, लोगों से मिलना, मुझे कोई काम दिया जाता था तो मैं वैसे ही करती थी जैसे मैं अपने जॉब में करती थी, जैसे मुझे सैलरी मिलने पे होता था वैसा काम मैं करती थी। और पॉलिटिक्स में मुझे लगता बहुत से लोग ऐसा करते हैं, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें हैं कि आपको कोई समयबद्ध तरीके से करने की आप पे दबाव नहीं होता था। पर मैं, मुझे अगर किसी ने कह दिया कि आपको चार दिन में करना है तो मैं चार दिन में करके, और मेरे इसी बात से प्रभावित होकर रीता दीदी ने मुझे तमाम ऐसे बड़े-बड़े काम दिए और मैं भी हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए बेकरार रहती थी। और शायद इसी चीज़ ने मुझे ज़िले-ज़िले में मेरी पहचान बनाई, प्रदेश भर में लोगों ने जाना, फिर मैं दूसरे प्रदेश।
हाँ, आपने बाद में अभी कुछ समय पहले आपने मेयर के लिए भी अप्लाई किया था, तो वो क्या रहा, वो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा था? क्या
मैं जब bhartiya janta party में आई तो उसके बाद मैंने चुनाव, रीता दीदी के चुनाव में काफ़ी जम के काम किया। उस चुनाव के बाद फिर अ, मेयर का चुनाव आया और मेयर के चुनाव में मैं चाहती थी कि मैं लखनऊ की मेयर बनूं। लखनऊ के बारे में मैं बहुत बेहतर तरीके से जानती थी क्योंकि मेरे हस्बैंड भी नगर निगम में चीफ इंजीनियर रहे, तो मेरे हस्बैंड को की बातें अक्सर सुनती थी फ़ोन पे, किस तरह से व्यवस्था होती है क्या, और राजनीतिक तौर पे और सामाजिक तौर पे मैं खुद ग्राउंड पे बहुत रहा करती थी। तो मुझे हमेशा से लगा था कि लखनऊ की व्यवस्थाओं को मैं बहुत बेहतर कर सकती हूँ एज अ महिला मेयर। सीट महिला हो गई तो मुझे तो ऐसा लगने लगा था ये सीट मेरे लिए महिला हुई है। और मैंने अपने बायोडेटा हर जगह दिया, जहाँ भी जिन हाथों में भी बायोडेटा दिया सबने मेरे बायोडेटा को सहारा सरा, सराहा, क्योंकि मैं हाईली क्वालिफाइड होने के साथ साथ मैंने जो सामाजिक कार्य किए, लोगों के लिए जो काम किया है, वो भी तमाम अवार्ड से सराहा गया था, तो लोगों को अच्छा लगा। लेकिन किसी और, और को टिकट मिलना था। और ये तो बात है ही कि हम कुछ भी चाहते हैं तो एक बार में हमें मिल जाए या हमेशा हमें ही मिल जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। तो इसको मैं बेहतर तरीके से जानती हूँ और मैं स्ट्रगल करके आगे आगे बढ़ना चाहती हूँ और बढ़ी हूँ, तो इसलिए मुझे कहीं कोई इस पर शिकायत भी नहीं है। पर इतना ज़रूर चाहती हूँ कि कभी ना कभी मैं ऐसी जगह पे जाऊंगी जो मैं अपने देश और प्रदेश के लिए बहुत बेहतर काम कर सकूँ।
जी शबनम जी, बस आखिरी में मैं आपसे एक सवाल और चाहूँगी कि बस ये है कि आगे फर्दर आपकी क्या प्लानिंग्स हैं, मतलब आपने क्या चीज़ डिसाइड किया है और अभी जो कोविड काल इतना चल रहा है उस पर आपसे एक मैसेज हमें चाहिए।
देखिए, सबसे पहले ये जो वैश्विक महामारी है, इसको देखकर हम सब बहुत भयभीत हो गए थे और जिस तरीके से इस दूसरे लहर में भारत में भी इसका प्रकोप रहा, ये निश्चित तौर पे एक चिंता का विषय रहा। तो मेरी जितने भी दर्शक हैं सबसे यही गुजारिश है, एक तो आप वैक्सीनेशन ज़रूर कराइए। मैंने दोनों वैक्सीन ले लिया है और मेरे परिवार में सभी लोगों ने वैक्सीनेशन करा लिया है। मैं चाहती हूँ कि आप सभी लोग वैक्सीन ले लें और वैक्सीन लेने के बावजूद भी जो कोरोना का प्रोटोकॉल है, डबल मास्क पहनना, देखिए मैं डबल मास्क लेके आई हूँ, अभी आपसे बात कर रही हूँ तो इसलिए मैंने मास्क उतारा हुआ है। हाथ बार-बार धोते रहिए, घर में जितनी बार आप किसी काम के लिए जाए हाथ धोइए, आँख नाक मुंह आप ना, ना छुएं गंदे हाथ से, और सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखें, क्योंकि वैक्सीनेशन लेने के बावजूद भी अगर हम इस प्रोटोकॉल को करते रहे तो हमारे देश से कोरोना को भगाने में कहीं भी देरी नहीं होगी। दूसरी बात, अगर मैं अपने भविष्य के लिए, तो देखिए भविष्य के लिए मैं इतना ही सोचती हूँ कि जिस निस्वार्थ भाव से मैं समाज की सेवा कर रही हूँ, जिस निस्वार्थ भाव से मैं राजनीति में हूँ और लंबे समय से होने के बावजूद एक बेदाग छवि बनी है मेरी और आज तक किसी ने कभी मुझ पर कोई उंगली नहीं उठाई है, तो मैं सोचती हूँ कि मुझे निश्चित तौर पे एक मुकाम मिलेगा और जो भी मुकाम आज मेरे पास है या जो भी भविष्य में मुझे मिलेगा, मैं सबसे संतुष्ट हूँ, क्योंकि सर्वोपरि सामाजिक कार्य करना होता है, चाहे कोई राजनीतिज्ञ हो चाहे कोई हो, उसे भी जनता के लिए काम करना है, एक एक्टिविस्ट को भी जनता के लिए काम करना है, एक परिवार की माँ बहन को भी जनता के लिए काम करना है। तो मैं संतुष्ट हूँ अपने जीवन से, लेकिन निश्चित तौर पे मैं भी एक मौके की तलाश में हूँ कि जो जिस मौके से मैं अपने इस काम को एक बड़े प्लेटफॉर्म पे दिखा सकूँ।
आज हमने बीजेपी की एग्जीक्यूटिव मेंबर और social activist Shabnam Pandey ji से बात की, जिन्होंने अपने जीवन के बारे में हमें बहुत कुछ बताया, जिससे उनको, जिससे लोगों को काफ़ी इंस्पिरेशन मिली होगी कि किस तरीके से हम अपने फील्ड में काम कर कर अपने फील्ड में काम करके तरक्की पा सकते हैं और किस तरीके से अपने अपने क्षेत्र में अपना परचम लहरा सकते हैं। तो आज के Shakhsiyat प्रोग्राम में बस इतना ही, और अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए prime tv.